Hello students, how are you? I hope आप घर पे अच्छे से होंगे। तो बच्चे हमारा फर्स्ट चैप्टर रियल नंबर, ठीक है, उसके दो लेक्चर्स हमने कर लिए हैं, ठीक है। We have done two lectures on real number. First is, in first lecture we have done equal division lemma. Equal division lemma क्या होता है and how we can find HCF by using that equal division lemma. Second lecture में we have done examples of this exercise 1.1। तो आज से बच्चे हम एक्सरसाइज 1.1 स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो देखें इसका first question how we can do. So please बच्चे नोट्स जरूर बनाइएगा, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, मैं बार बार आपको ये बोलता हूं, वीडियो आप देख रहे हो, वीडियो देखने का कोई ऐसे फ़ायदा नहीं है जब तक आपके पास नोटबुक एंड पेन नहीं है। नोटबुक पेन अपने पास रखिए, वीडियो को देखो, लेक्चर को देखो और उसके बाद उस पर नोट्स बनाओ कि कैसे इसको हम सॉल्व करेंगे। So please make proper notes. So first question of exercise 1.1, use equal division lemma, ठीक है, और you can say equal division algorithm to find HCF of these two numbers, ठीक है। Here we have three parts, तो भाई एक पार्ट मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है, बाकी दो आप कर लेना, क्योंकि ये बहुत सिंपल है। क्योंकि अगर आपने मेरा फर्स्ट लेक्चर देखा है इस पे, तो उसमें हमने एक बहुत बड़ी एग्जाम्पल ली थी। अगर आपको वो एग्जाम्पल अच्छे से आती है तो ये पार्ट आप वैसे भी खुद से कर सकते हो, बट एज ए रिवीजन मैं आपको फर्स्ट पार्ट ये वाला करवा रहा हूँ, ठीक है। एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ। So we have done this example one in detail, ठीक है। इसमें काफ़ी मैंने अच्छे से आपको बता दिया था कि कैसे हम एचसीएफ फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये बहुत बड़े बड़े नंबर्स हैं, अगर हम इनका एचसीएफ फाइंड कर पा रहे हैं तो भाई एक्सरसाइज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो तो काफ़ी सिंपल है, है ना, उसमें छोटे नंबर्स हैं, उसका एचसीएफ तो हम फाइंड कर ही लेंगे। तो फर्स्ट पार्ट तो देखें यहाँ पर वी हैव टू नंबर्स, तो मैंने क्या बताया कि जो बड़ा नंबर है वो आपका डिविडेंड हो जाएगा इक्वल डिवीजन लेमा जब आप अप्लाई कर रहे हो, तो 225 is greater than 135, ठीक है। So by using equal division lemma, तो मैंने आपको क्या बताया है, मैं आपको बोल रहा हूँ ईडीएल, यहाँ लिख रहा हूँ मतलब ईडीएल, तो आपने एग्जाम में पूरा स्पेलिंग लिखना है, शॉर्ट फॉर्म नहीं लिखनी है आपको, ठीक है। ईडीएल कोई इक्वल डिवीजन लेमा की शॉर्ट फॉर्म नहीं है, ये मैं लिख रहा हूँ ताकि आपका टाइम सेव हो जाए, ठीक है। So by using equal division lemma we can write 225 जो कि डिविडेंड है is equal to divisor multiply what, quotient plus remainder, ठीक है, क्वोशेंट प्लस यहाँ पे रिमाइंडर आएगा। अब यहाँ पर क्वोशेंट और रिमाइंडर कैसे मिलेगा आपको, तो मैंने आपको क्या बताया कि जब आप इन दोनों को डिवाइड कर रहे हैं तो वो डिविजिबिलिटी आपको यहाँ पे शो करनी होगी, ठीक है, एग्जाम में शो करनी है। ये 225 आपका डिविडेंड हो चुका है और 135 आपका डिवाइजर है। तो करे बच्चे डिवाइड, तो अगर मैं 2 से करूंगा तो ये 270 हो जाएगा, तो इसलिए 1 से करना पड़ेगा।
135, okay, 0 and here 12 में से 3 9, 90 आ गया। तो रिमाइंडर इज 90। तो क्या बताया मैंने आपको, रिमाइंडर जब तक 0 नहीं आता तब तक आप ये डिविजिबिलिटी करते जाएंगे, ठीक है। तो here remainder is 90 and quotient is 1। तो यहाँ पर आप डैश भी रख सकते हैं कि भाई क्वोशेंट मेरा 1 आ गया, रिमाइंडर मेरा 90 आ गया। तो फिर क्या लिखना आपने, here remainder is not equal to 0, जो मेरा रिमाइंडर है इसका वो 0 नहीं आया। तो फिर क्या करेंगे, again by using equal division lemma, again by using what, Euclid's division lemma. तो क्या कहता है यूक्लिड डिवीजन लेमा कि जो पहले आपका डिवाइजर था अब वो क्या बन जाएगा, डिविडेंड, और जो पहले, अ, जो रिमाइंडर आया वो आपका डिवाइजर बन जाएगा। फिर से यहाँ पे क्वोशेंट मिलेगा और यहाँ पे रिमाइंडर मिलेगा। तो वो कैसे मिलेगा, क्या बताया मैंने, जो रिमाइंडर आया वो डिवाइजर बन जाएगा और जो पहले डिवाइजर था वो डिविडेंड हो जाएगा। तो ये डिविजिबिलिटी ऐसे ही आप दिखाते रहें जैसे मैं कर रहा हूँ, ठीक। फिर आप इसको 2 से करेंगे, फिर 180 हो जाएगा, तो 1 से ही करना पड़ेगा 90। तो यहाँ पे 5 आ गया, यहाँ 4 आ गया, 45 आ गया, फिर रिमाइंडर हमारा 0 नहीं आया, क्वोशेंट 1, रिमाइंडर इज 45। फिर से आप लिखेंगे here remainder is not equal to 0, remainder 0 नहीं आया। So again by using what, Euclid division lemma, what we have to write down, जो हमारा डिवाइजर था वो हमारा डिविडेंड हो जाएगा और जो हमारा रिमाइंडर था वो डिवाइजर बन जाएगा। यहाँ पे क्वोशेंट आएगा और यहाँ पे रिमाइंडर आएगा। यहाँ तो वैसे दिख रहा है 90 को what, how you can write 45 and something क्या आएगा, बट फिर भी मैं आपको यहाँ पे डिवाइड करके बता रहा हूँ। 45 आपका डिवाइजर बन गया, 90 आपका क्या हो गया है, डिविडेंड। 45 टू ज़ा 90, तो रिमाइंडर कितना आ गया, 0। जैसे ही रिमाइंडर 0 आया तो उस टाइम पे जो डिवाइजर था वो एचसीएफ रहता है। तो here the remainder is 0 और यहाँ पे क्वोशेंट आपका 2 था। तो आप लिख सकते हैं here remainder is 0, therefore HCF जो डिवाइजर था कौन था, 45, दैट्स ऑल। यानी इन दोनों नंबर्स में हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कौन है, highest common factor that is 45। तो मैंने एक नोट भी आपको बताया था, जैसे इन दोनों नंबर्स का जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो तो 45 है, हमने निकाल दिया। तो हर एक स्टेप में जो डिविडेंड डिवाइजर है, वो जो दो नंबर है, हर एक स्टेप में उनका जो एचसीएफ है वो 45 ही होगा, ठीक है। 225, 135 का एचसीएफ 45 आया, 135 और 90 में भी हाईएस्ट 45 है, और उसके बाद 90 और 45 में भी जो कॉमन है वो 45 ही है। यानी जो एचसीएफ है वो डिविडेंड और डिवाइजर में हमेशा कॉमन बना रहता है और लास्ट में जाके हमें पता चल जाता है कि वो कौन सा नंबर है, ठीक है, एचसीएफ जो भी होता है।
Okay, I hope this part is clear. So it is my request, ये दोनों part, second part and third part, इसी वे में अपनी नोटबुक पे कर लें। अगर आपको डिफिकल्टी आती है कि सर ये पार्ट हमसे नहीं हो रहे हैं, कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें कि सर प्लीज़ करवा दो, मैं इस पे भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है। But I believe in you कि आप ये पार्ट कर सकते हो। चलिए next question number two, it is also very simple और इस टाइप के क्वेश्चंस मैं पहले भी करवा चुका हूँ लेक्चर टू में, जो हमारी एग्जाम्पल थी, यू कैन सी, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन भी हमने कर लिया था। तो इसी तरह का ये नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, बहुत ही सिंपल वे में मैं आपको ये बता दूंगा, ठीक है। तो क्या कह रहा है, show that any positive odd integer, तो यहां पर ऑड इंटीजर की बात कर रहा है और उसको हमने इस फॉर्म में रखना है, six q plus one, six q plus three and six q plus five. ये six q plus three, six q plus five, six q plus one क्या फॉर्म्स हैं, ये भी मैंने आपको डिटेल में बता दिया था प्रीवियस लेक्चर में। तो आज हम जल्दी से इसको सॉल्व कर लेंगे, how we can solve. तो आपको क्या करना है, सबसे पहले वो नंबर लेट करना होता है जिसको ये फॉर्म, जिसको मतलब इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो वो नंबर कौन है, पॉजिटिव ऑड इंटीजर। तो आपको क्या लिखना है, let a be any what, positive odd integer, ठीक है, and b is equal to six. तो b पे मैंने काफ़ी डिस्कशन कर, कर रखी है प्रीवियस लेक्चर में कि b हम कैसे सिलेक्ट करते हैं, कहाँ से सिलेक्ट करते हैं। तो ये जो सिक्स है ये बेसिकली डिवाइजर है, ये क्वोशेंट है और ये रिमाइंडर है। तो यहाँ से देखकर आपको b लेना होता है जो कि डिवाइजर है। तो a be any positive integer and b equal to six, therefore by using what, by using equal division lemma, how we can write now a. तो a हमारा डिविडेंड है जो सिक्स से डिवाइड हो रहा है, तो a equal to six multiply q plus r। तो q और r हमारे क्वोशेंट एंड रिमाइंडर है रिस्पेक्टिवली। और साथ में मैंने रिमाइंडर पे भी काफ़ी डिस्कशन की थी कि रिमाइंडर की पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पे लिखनी होती है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उन्हीं रिमाइंडर की जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वही जो पॉसिबिलिटीज़ ये वाली फॉर्म्स आपको प्रोवाइड करेंगे, तो इसलिए रिमाइंडर की आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो मैंने क्या बताया था, रिमाइंडर हमेशा छोटा होता है किससे, डिवाइजर से। तो यहाँ डिवाइजर कौन है, सिक्स, तो remainder is always less than divisor, ठीक है। तो मैं लिख दिया। और मिनिमम वैल्यू कितनी होती है रिमाइंडर की, जीरो, ठीक है। जब वो पूरा डिवाइड हो रहा होगा तो उसका रिमाइंडर जीरो आ जाएगा। तो इसलिए आर की यहाँ कंडीशन लिख के तो आप ऐसा बोल सकते हैं आर की ये पॉसिबिलिटीज है, that is r equal to what sir, zero one two three four five, six नहीं लिखना, ठीक है, क्योंकि सिक्स से डिवाइड कर रहे हैं तो रिमाइंडर सिक्स कभी नहीं हो सकता। इन शॉर्ट जिससे आप डिवाइड कर रहे होते हैं ना, जो आपका डिवाइजर होता है उतने ही रिमाइंडर्स होते हैं। आप सिक्स से डिवाइड कर रहे हो तो रिमाइंडर्स भी सिक्स ही होंगे, कहाँ से कहाँ तक? जीरो से स्टार्ट करना और जहाँ आपकी काउंटिंग सिक्स तक चले। जैसे यहाँ पर सिक्स रिमाइंडर्स कैसे हैं, जीरो से आप काउंटिंग स्टार्ट की मैंने, zero one two three four five six बन गए। अगर आप किसी को सेवन से डिवाइड कर रहे हो तो उसके रिमाइंडर्स कितने होंगे? सेवन रिमाइंडर्स होंगे। कहां से स्टार्ट करना है? जीरो से स्टार्ट करना है, चलते जाओ सिक्स तक। सेवन कभी नहीं लिखना क्योंकि सेवन से डिवाइड कर रहे हो। रिमाइंडर्स की जो पॉसिबिलिटीज है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए, ठीक है। तो I hope ये दो स्टेप आपको क्लियर होंगे। पहला स्टेप होता है उस नंबर को लेट करना और दूसरा स्टेप होता है रिमाइंडर की पॉसिबिलिटीज को यहाँ पे हाईलाइट करना। रिमाइंडर की पॉसिबिलिटीज की वजह से अब हम ए की पॉसिबिलिटीज को लिख पाएंगे कि ए क्या क्या हो सकता है। तो आप लिखेंगे therefore A is equal to what, यहां पर पहले रिमाइंडर की वैल्यू जीरो लेनी है, इसमें पुट कर देनी, तो यहां पर आएगा आपका सिक्स क्यू। क्यों? क्योंकि मैंने रिमाइंडर इसमें जीरो लिया। अब रिमाइंडर लेना है वन, तो क्या हो सकता है? सिक्स क्यू प्लस वन। अब मैंने रिमाइंडर लिया टू, क्या हो सकता है? सिक्स क्यू प्लस टू। अब मैं रिमाइंडर बोल रहा हूँ थ्री, तो ऐसे बस लिखते जाना है, six Q plus three, six Q plus four, six Q plus five. ये किसकी पॉसिबिलिटी है? ए की, ठीक है। ए की ये ये फॉर्म्स हो सकती है, जो मैं बता रहा हूं ना, ए की ये ये फॉर्म्स हो सकती हैं, बट आपका ए कौन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन है ए? ऑड पॉजिटिव इंटीजर, वो ऑड नंबर है। तो क्या फिर ए सिक्स क्यू हो सकता है? नो, क्योंकि सिक्स क्यू में टू एज ए फैक्टर है, ये टू का मल्टीपल है, तो ये इवन नंबर है। जिसके पास भी टू एज ए फैक्टर है तो वो इवन नंबर है, तो इसलिए जो है सिक्स क्यू नहीं लेना ए को। सिक्स क्यू प्लस टू, इसमें भी टू कॉमन है, ये भी इवन नंबर है, इसको भी नहीं आप लेंगे इस क्वेश्चन में। सिक्स क्यू प्लस फोर, इसमें भी two as a factor common है, इसको भी आप नहीं लेंगे। तो पीछे जो फॉर्म्स बनी क्या वो कौन सी फॉर्म है? Six Q plus one, six Q plus three, six Q plus five, ये सारे ऑड नंबर्स हैं और हम ए को इस फॉर्म में देखो लिख पा रहे हैं। तो ए की बेसिकली टोटल फॉर्म्स कितनी आई? One two three four five six, जितने रिमाइंडर्स थे ए की उतनी फॉर्म्स आई। कुछ फॉर्म्स को आप नहीं ले सकते क्योंकि ए कौन है? Odd positive integer, that's all. Even को छोड़ दिया, ए को रख लिया। तो therefore what is A? A is six Q plus one और सिक्स क्यू प्लस थ्री और six Q plus five, that's all. यही तो बताना था कि किसी भी ऑड नंबर को आप इन फॉर्म्स में लिख सकते हो। बहुत सिंपल है, तीन स्टेप में हर एक क्वेश्चन ये निपट जाता है, ठीक है। इसमें अगर कोई कंडीशन डाल देते हैं कि उस नंबर का स्क्वायर करो, उस नंबर का क्यूब करो, आने वाले क्वेश्चंस में वो मिलेगा आपको, फिर आपका एक स्टेप और बढ़ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर तीन स्टेप में मैं हमेशा क्वेश्चन निपटा देता हूं। नंबर वन, ए को लेट करना, नंबर टू, are की पॉसिबिलिटीज को लिखना, और नंबर लास्ट ए की पॉसिबिलिटीज को लिखना और उसमें से वो नंबर रिजेक्ट कर देने जो हमारे रिक्वायर्ड नंबर नहीं है।
Okay dear, I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये दोनों क्वेश्चंस अच्छे से समझ आ गए हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाके मुझे एनर्जी दें, ठीक है, कि कहें सर यस एकदम क्लियर हो गया, ताकि मैं और आने वाले क्वेश्चंस में और अच्छा कंटेंट और अच्छी वीडियोस आपके लिए लेके आऊँ। Thank you and God bless you. And one thing, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इसको शेयर भी कर दो। Thank you and God bless you. Bye bye.